आज मैं आप सभी को एक अच्छी न्यूज़ बताने वाली हूँ। हमारा ऐप बन गया है, आप जल्दी से इसे डाउनलोड कर लीजिए और मैं यहाँ पे आपको अच्छी अच्छी वीडियो बनाकर भेजती रहूँगी, जिससे आपको सीखने में आसानी पड़ेगी। और जो मैं YouTube पे वीडियो डालती रहती हूँ वो सब वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, जिससे आपको ढूंढने में परेशानी नहीं होगी और आप बहुत आसानी से इसे सीख सकते हैं। तो जल्दी से Radhika Tutorials ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आज मैं आपको किचन के लिए apron बनाना सिखा रही हूँ। इसे बनाना बहुत आसान है, बस आपको वीडियो अच्छे से देखना है और समझना है। उसके बाद आप किसी भी साइज का आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए cutting करते हैं। इसके लिए मैंने 1 मीटर कपड़ा लिया है और इसमें 2 in 1 बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो एक कपड़े की लंबाई है और एक कपड़े का अर्ज है। जहां से कट लगा होता है वो अर्ज होता है। लंबाई की साइड से इसको पलट दिया है। कपड़े को आपको साइज के हिसाब से फोल्ड करना है। अब इसको कैसे फोल्ड करना है तो मैं आपको डिटेल में समझा देती हूँ, तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिए। तो इसके लिए पहला नाप लेना है आपको कंधे से लंबाई का, और दूसरा नाप लेना है आपको कमर का, तीसरा नाप रहेगा गले की चौड़ाई का कि आप ऊपर कितना रखना चाहते हैं, और चौथा नाप रहेगा इस साइज का कि आपको कितने साइज का आता है। उसी हिसाब से आपको कपड़े को पलटना है, आधा इंच मार्जिन लेना है और बस cutting करना है। तो इसको 36 की साइज का बना रहे हैं, उसी हिसाब से कपड़े को हमने पलट दिया है। उसके बाद कपड़े को सीधा करना है। अब इसकी जो लंबाई रहेगी वो 34 इंच की रहेगी। तो ऊपर से हम 7 इंच इसमें कम करेंगे और 27 इंच पर निशान लगा देंगे। तो 7 इंच की इसमें बद्दी आ जाएगी। 27 इंच ये हो गया और आधा इंच इसमें मार्जिन ले लिया। अब इस निशान को सीधा करना है। अब आपको गले की चौड़ाई रखना है। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने 7 इंच का लिया है तो उसका हाफ यहाँ पे रख देंगे। तो ये रख दिया हमने 3.5 इंच। ये 3.5 इंच हो गया, आधा इंच इसका मार्जिन ले लिया। ये हो गया दबाने के लिए। अब निशान लगाना है कमर की बद्दी के लिए। तो पहले हम ऊपर की साइड 7 इंच पे छोड़ दिया, बद्दी के लिए हमने 7 इंच ऊपर छोड़ दिया। उसके बाद तो यहाँ पे आ रहा है कमर का निशान, तो ये लगा दिया हमने कमर का निशान। यहाँ पे बद्दी बंधेगी। अब इस निशान को सीधा करना है। अब इसको इस तरह मिलाना है और बस इस तरह आपको मिला देना है। और यहाँ पे अब आपको कुछ भी नहीं करना है, बस इसी निशान पे cutting कर लेना है। इसी के बराबर से cutting कर देंगे।
तो इसकी cutting बहुत सिंपल है, बस आपको कपड़ा साइज के हिसाब से बढ़ाना है और आधा इंच पहले से ही मार्जिन इसमें ले लेना है और नीचे की साइड लंबाई में भी पहले मार्जिन ले लेना है और ऊपर की साइड भी आपको मार्जिन लेना है और कुछ भी नहीं करना है, बस सीधे निशान पे cutting कर देना है। अब मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप इसको सिंगल बनाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, बस इस कपड़े को इस तरह पकड़ना है और इस पे सिलाई डाल देना है और यहाँ पे बद्दी टच करेंगे और यहाँ पे भी कपड़े को पलट देंगे तो ये सिंगल बन जाएगा। और मैं इसको दोनों साइड से पहनने वाला बना रही हूँ तो एक पीस की cutting और करेंगे। तो ये बचे हुए कपड़े को हमने डबल में रख दिया है, इसी के ऊपर हम इस पीस को उठाएंगे और मिलाकर रख देंगे। तो इस तरह बराबर मिलाकर रखेंगे और सेम बराबर काट के निकाल लेंगे। तो इस तरह हमने दोनों पार्ट को काट के कंप्लीट कर लिया है। तो अब हमें इसको सिलना है, लेकिन सिलने से पहले मैं आपको जेब लगाना बताऊंगी और इसके लिए बद्दी तैयार करना बताऊंगी, फिर हम आगे सिलेंगे। अब आपको जेब के लिए निशान लगाना है, तो कमर के निशान से आप 4 इंच या 5 इंच नीचे जेब के लिए निशान बना लीजिए। तो इस तरह मिलाया और यहाँ पे निशान 5 इंच नीचे लगा दिया। अब जेब की चौड़ाई जितनी भी आपको पसंद है आप उतना रख सकते हैं। जैसे कि इसकी चौड़ाई रख लेते हैं 6 इंच, तो 3 इंच पे निशान लगा दिया। ठीक है, बीच में 6 इंच की लगकर तैयार हो जाएगी। और लंबाई में इसको रखेंगे, लंबाई में आप 6 इंच रख सकते हैं या 7 इंच भी रख सकते हैं। तो जेब को रख लेते हैं 7 इंच। अब इस निशान को मिला देंगे। तो ये निशान लग गया जेब के लिए। तो इसको थोड़ा सा खिसकाएंगे और इस तरफ भी निशान ले लेंगे। तो निशान तो हमने पीछे की साइड बना दिया है सिर्फ इसके सेंटर के लिए, लेकिन जेब हम आगे की साइड से लगाएंगे। तो बचे हुए कपड़े को डबल में रखना है और जेब की साइज के हिसाब से कपड़ा बढ़ाकर निकालना है। पहले आधा इंच ले लिया मार्जिन के लिए नीचे की साइड। अब जैसे लंबाई में 7 इंच है तो इसका निशान लगाएंगे हम 8 इंच पर। 1 इंच ले लिया ऊपर के लिए मार्जिन। अब इस निशान को सीधा करना है और चौड़ाई में 6 इंच है तो यहाँ पे 7 इंच लेना है। इस तरह 7 इंच लेंगे तो दोनों साइड का मार्जिन हो जाएगा। अब बराबर से कपड़े को काट कर निकाल लेंगे। तो बराबर से मिलाना है और cutting कर लेना है। एक साथ आपकी दोनों जेबें निकलकर तैयार हो जाएंगी।
इसको बीच से खोल देना है। इस तरह दोनों जेबों की cutting हो गई है। अब हमें बद्दी निकालना है। तो अब हमें बद्दी के लिए कपड़े को फोल्ड करना है। तो बद्दी की चौड़ाई रखेंगे हम 2.5 इंच। 2 इंच में इसको कंप्लीट करेंगे और मार्जिन का आधा इंच, तो इसको पूरा 2.5 इंच की cutting करेंगे। तो इस तरह 2.5 इंच इसको रखना है। तो 2.5 इंच के हिसाब से आपको 21 इंच लंबी बद्दी निकालना है। ये बद्दी की साइज आपको इसी के हिसाब से निकालना है। जितनी इस कपड़े की साइज है पूरी, उसी हिसाब से आपको बद्दी निकालना है। तो मैं निकाल रही हूँ 21 इंच की। तो इस तरह एक बद्दी निकाली, एक बद्दी हमें और निकालना है। तो साइज आपको सेम रखना है दोनों की और रखे के बराबर मिलाना है और cutting कर लेना है। ये दो बद्दी हो गई आपकी कमर में बांधने के लिए और एक पतली बद्दी रहेगी आपकी गले में बांधने के लिए। तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि बद्दी आपको कैसे निकालना है। तो जैसे हमने cutting करते समय 7 इंच इंची टेप को ऊपर की साइड छोड़ा था, ये गले की लंबाई होती है, उसी हिसाब से आपको बद्दी निकालना है। तो ये 7 इंच हो गई और दोनों साइड रहेगी तो ये 14 इंच हो गई। तो ये 14 इंच हो गया और 4-5 इंच एक्स्ट्रा लेना है आपको, जिससे गर्दन की गुलाई से पलट कर आएगी। ठीक है, तो इस तरह आपको बद्दी निकालना है। तो इस तरह इसकी cutting कंप्लीट हुई। 2 इसकी जेब और 3 इसकी बद्दियां हैं। अब हम सिलना शुरू करेंगे। तो सिलने से पहले आपको क्या करना है, जेब को तैयार करके रखना है और बद्दी भी आपको कंप्लीट रखना है। तो चलिए पहले हम बद्दी कंप्लीट करते हैं। तो बद्दी बनाना शुरू करेंगे। आपको आधा इंच के हिसाब से कपड़े को दबाना है और मशीन को लाना है और इधर से नीचे की साइड आना है। तो इस तरह आपको सिलाई डाल देना है। इस साइड आपको खुला रखना है और एक साइड आपको बंद करना है। और ये ऊपर वाली पट्टी है तो इसमें आपको सीधी सिलाई आधा इंच के हिसाब से डाल देना है। इसमें दोनों साइड खुला रहेगा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये क्योंकि दोनों साइड से दब जाना है। इस तरह आपको बद्दियां तैयार करना है। उसके बाद अब आपको जेब पर प्रेस करना है और आपको इस पे भी अच्छे से प्रेस कर देना है।
तो इस तरह आपको प्रेस करके तैयार करना है। उसके बाद क्या करना है, इसके किनारे पे एक साइड सिलाई लगाना है। तो जिस साइड आपने डबल कपड़े को फोल्ड किया है उसी के किनारे पे आपको सिलाई चलाना है। तो ये हमारा ऊपर की साइड आएगा और जब इसको जोड़ेंगे तो इधर की सिलाई इस पे डल जाएगी। तो इस तरह हमने सिलाई डाल दी है। उसके बाद क्या करेंगे, इसको उठाएंगे और एक को सीधा रखेंगे और इसके निशान को इस पर लाएंगे। इसको सीधा रखा और इसको उल्टा रख देंगे। तो इसके बीच के सेंटर से मिलाकर रखना है। तो ये निशान इधर आ गया है। अब इसी के ऊपर हमें जेब रखना है और फिट कर देना है। तो जेब को इस तरह बीच के सेंटर से मिलाकर रखना है, इस तरह मिलाकर रखना है और किनारे से सिलाई डालते हुए आपको इसमें पूरे में सिलाई घुमा देना है। तो इधर तक आपको सिलाई डाल देना है। इधर से शुरू करेंगे और घुमाते हुए लास्ट इधर करेंगे। तो इस तरह आपको जेब कंप्लीट करना है। ठीक है, आप सिलाई डालते समय यहाँ पे पिन लगा के रखिए जिससे आपको सिलाई डालने में आसानी पड़ेगी। अब इसी तरह जेब हम दूसरे पार्ट में लगा लेंगे। और अगर आप सिंगल बना रहे हैं तो आपको बस बद्दी इसमें ज्वाइंट करना है और ये कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह हमने इसकी भी जेब कंप्लीट कर दी है। आपको ये सही नहीं दिख रही होगी इसलिए मैं यहाँ पे चाक लगा देती हूँ जिससे आपको ये क्लियर दिखेगी कि ये इसकी जेब है। अब आपको इसका दूसरा पार्ट इसमें ज्वाइंट करना है। तो पहले हम बद्दी ज्वाइंट कर लेते हैं, फिर उसी के ऊपर हम दूसरा पार्ट रख देंगे। आपको गले की बद्दी उठाना है पहले और इस तरह रखेंगे, इस तरह पकड़ेंगे और इसको रखते हुए इस तरह मिला देंगे। ठीक है, इसको घुमाना नहीं है आपको, इस तरह रखना है। यहाँ पे सिलाई के मार्जिन छोड़ना है पहले, यहाँ से हमारी सिलाई चलेगी। तो इतना मार्जिन छोड़ेंगे और बद्दी को मिलाकर रख देंगे और यहाँ पे एक पिन लगा देते हैं जिससे बद्दी रुकी रहेगी।
यहाँ पे बद्दी को रोक दिया है। अब हमें दो बद्दी यहाँ पे रोकना है। तो यहाँ पे भी आपको मार्जिन छोड़ देना है कि यहाँ तक हमारी सिलाई चलेगी। उसके बाद अंदर की साइड बद्दी को रखना है और बाहर की साइड इस तरह निकाल देना है और इसको भी पिन से रोक देना है। तो ये बद्दी हमारी अंदर की साइड रहेंगी और पीछे का पार्ट अब हम उठाएंगे। तो ये दूसरा पार्ट है, इसको उठाया और इसके ऊपर उल्टा रख देंगे। बराबर मिलाकर रखना है आपको और एक साइड से सिलाई डालना शुरू करेंगे। इस तरह सिलाई डालते हुए आपको पूरा इधर घुमाते आना है, ठीक है। इधर से लाते हुए नीचे तक आपको सिलाई डाल देना है। आधा इंच के हिसाब से पूरे में सिलाई चला देंगे। तो इधर से शुरू करेंगे और पूरा घुमाते हुए लास्ट इधर करेंगे और यहाँ पे इतना सिलाई हम यहाँ तक डाल देंगे और दूसरा यहाँ तक डाल देंगे। बीच में कुछ इंच आपको कपड़ा छोड़ देना है, जहां से हम इसको पलटकर सीधा कर देंगे। तो इस तरह हमने पूरे में सिलाई इसमें डाल दी है। अब यहाँ पे जो गैप छोड़ा है उधर से ही हम इसको पलट देंगे। तो सारे कपड़े को इसी साइड से बाहर की साइड निकाल लेना है। अब इसको अच्छे से सीधा कर लेना है। तो इस तरह आपको अच्छे से इसको मिलाकर रखना है। उसके बाद अब आपको यहाँ पे बंद करना है। जो हमने खुला छोड़ा था उसको बंद कर देंगे। तो इस तरह बराबर से मिलाएंगे और किनारे से सिलाई चला देंगे। तो सीधी सिलाई हमें यहाँ तक डाल देना है और ये आपका बनकर कंप्लीट हो गया। तो इस तरह हमने किनारे पे सिलाई डाल दी है। अब आपको क्या करना है, इस पे प्रेस करना है और फिर आप चाहो तो इस पे 2 पॉइंट के हिसाब से पूरे में एक सिलाई डाल सकते हो, ठीक है।
जिससे और भी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो इस तरह आप पूरे में एक सिलाई और घुमा सकते हो। तो इस तरह ये डबल कपड़े से बनकर कंप्लीट हो गया। कभी आप इस तरफ से इसको बांधिए, कभी इस तरफ से बांधिए, तो आप इसको दोनों साइड से यूज कर सकते हैं। और मैं आपको एक आइडिया और बता देती हूँ, अगर आप इसमें बीच में पन्नी डाल लेंगे तो आप बर्तन धोते समय भी इसको पहन सकते हैं और आपके कपड़े गीले नहीं होंगे। तो अब आप बनाइए, ट्राई कीजिए। कोई भी डाउट है तो कमेंट करके जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, धन्यवाद। हमारा ऐप बन गया है, आप जल्दी से इसे डाउनलोड कर लीजिए। और मैं यहाँ पे आपको अच्छी अच्छी वीडियो बनाकर भेजती रहूँगी, जिससे आपको सीखने में आसानी पड़ेगी। और जो मैं YouTube पे वीडियो डालती रहती हूँ वो सब वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, जिससे आपको ढूंढने में परेशानी नहीं होगी और आप बहुत आसानी से इसे सीख सकते हैं। तो जल्दी से Radhika Tutorials ऐप को डाउनलोड कर लीजिए।